सिवान पुलिस दूला के इनामी बदमास गोलु सिंग के सिवान स्टीएफ, डियू और पुलिस बल के सयोग से गिरफतार कर ललस गोलु सिंग के बिहार नेपाल के सिमावर्ती इलाका से गिरफतार कर गिलबा जीवी नगर थाना परीषर में S.D.O. प्रेस वार्ता करके बतेले कि बिहार नेपाल के सिमावर्ती इलाका से 15 अगस्त के गोलू सिंग के गिरफतार गिल गई गिरफतार गोलू सिंग जीवी नगर थाना शत्र के माधोपुर गाओं के रहे वाला हो S.D.P.O. अजय कुमार सिंग जानकारी देद बताईनी कि गोलू सिंग के पास सेगो देशी पिस्तॉल, दूगो जिंदा गोली, 637 ग्राम चरस, 34 ग्राम स्मैक और दूगो मुबाइल भी जब कईल गईल बा गोलू सिंग के उपर सिवान के अलग-अलग आधा दर्जन थाना में कुल 21 हत्या, लूट और आर्म्स एक जैसे संगीन मामला दर्जबा आज शुक्रबार के प्रेश वार्ता करके जानकारी देहल गई एकराबाद सिवान सदर अस्पताल में मेडिकल चेकप करिला के बाद कोट में पेशी भई, कोट न्याइक हिरासत में भेज दहलस दिनांक 15-8-24 को गुप्त सुचना के अधार पर बिहार HDF की टीम और सिवान DIU की टीम और थाना अस्थानिय थाना के पदाधिकारी अबलिक पुलिस बल के दुआरा यहाँ जीवी नगर थाना चेतर के एक उख्यात अपराद कर्मी जिन पर करीब 21 कांड दर्ज हैं और भी कांड हो सकते हैं जिने अन्य अगल बगल के जीला और इससे पता कराया जा रहा है इनको गिरफ्तार किया गया और गिरफ्तार कर जीवी नगर थाना में पदाधिकारी और टीम के दुआरा लाया गया जिनके दुआरा अपने अपराद सुईकारोकती बियान में अपराद को कबूल करते हुए इड के द्वारा बताया गया कि पूर्व के अपराद में इस्तेमाल किये गए हथियार अवैद हथियार घर पर चुपा के रखे हुए हैं जिसके आधार पर रात्री में छपमारी की गई पुलिस बल के द्वारा जहां से एक देशी पिश्टल, दो जिंदा कर्तूस और करीब 600 गराम आधा किलो से ज्यादा सुखा चरस और पचास पुरिया चरस एक और चरस बरामद नसिला पदार्थ बरामद की गई है गर घर तक अपना नाम पहुचाना है तो कुछ नया और अलग कीज़े जुर्ये इंदरागास और पेट्रोलियम प्राइविट लिमिटेट से और बनिए लपीजी के दीलर और डिस्टिब्यूटर शुरू कीजे अपना नया बिजनेस इंद्रा गैस के साथ डिलाशिप और डिस्टिब्यूटरशिप के लिए कॉल गारच वाइन व कै it इं Really क drills